कहानी की शुरुआत में हमें किसी मिस्टीरियस आइलैंड को दिखाया जाता है, जहां पर एक छोटी सी टीम किसी चीज को खोजने के लिए आई हुई थी। तभी अचानक से इनके राफ्ट पर एक स्नेक आ जाता है, जिसको देखते ही इनके साथ वाला लोकल आदमी उसको मारने से मना करने लगता है, क्योंकि उसका मानना था कि इसकी वजह से स्नेक गॉड गुस्सा हो जाएंगे। तभी अचानक से पानी में बहुत सारे स्नेक आने लगते हैं और इनको चारों ओर से घेरना शुरू कर देते हैं। अब इसे देखते ही ये सभी लोग बहुत ज्यादा डर जाते हैं और सभी स्नेक को मारना शुरू कर देते हैं। लेकिन अब इस बात से लोकल आदमी और भी ज्यादा डर गया था, वो इन्हें ऐसा करने से रोकने लगता है। अब इस बात को सुनते ही कैप्टन ली तुरंत सभी को रोक देते हैं। तभी अचानक से इनके क्राफ्ट से कोई चीज टकराती है और इनके बिल्कुल नजदीक से गुजरती है। अब इसकी वजह से सभी लोग अपने गन को लेकर फिर से रेडी हो जाते हैं और तभी हम इनके नीचे से एक बहुत बड़े स्नेक को जाते हुए देखते हैं, जिसके बारे में किसी को भी कोई अंदाजा नहीं था। तभी अचानक से वो जायंट स्नेक इन लोगों पर हमला कर देता है, जिससे कि सभी लोग पानी में गिर जाते हैं, जिस वजह से सभी की हालत खराब हो गई थी। और तभी जायंट स्नेक इन्हीं के एक आदमी को एक झटके में खा जाता है। ये देखते ही ली अपने कुछ लोगों से फंसे हुए लोगों को रेस्क्यू करने के लिए कहता है, लेकिन इस दौरान भी वो जायंट स्नेक इनके एक और आदमी को खा जाता है, जिसके बाद सभी लोग एक साथ उनके ऊपर फायरिंग शुरू कर देते हैं, जिस वजह से वो जायंट स्नेक से दूसरी ओर चला जाता है। अब चांस मिलते ही सभी लोग पानी से बाहर आने लगते हैं, लेकिन इस दौरान भी जायंट स्नेक इनके एक और आदमी को खा जाता है। इसके बाद सभी लोग अपनी जान बचाकर जंगल की ओर भागना शुरू कर देते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि जायंट स्नेक अभी भी इनका पीछा कर रहा था। अब यहाँ से कुछ दूर जाने के बाद सभी लोग एक बड़े से स्टोन के पीछे छिप जाते हैं। तभी जायंट स्नेक भी पीछा करते हुए यहाँ पर आ जाता है, लेकिन वो किसी को नहीं खोज पाता और वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद ली अपने सभी लोगों के साथ जंगल की ओर चला जाता है। अब इनको लगता है कि ये लोग जायंट स्नेक से बहुत दूर आ चुके हैं, लेकिन हम देखते हैं कि वो बिल्कुल इनके पीछे ही खड़ा था। तभी इसी वक्त ली को कोई आवाज सुनाई देती है, जिसके बाद वो अपने लोगों के साथ एक खुले जगह में आ जाता है और सभी लोग पूरी तरह से अलर्ट हो जाते हैं। लेकिन तभी अचानक से जायंट स्नेक लोकल आदमी को खा जाता है। ये देखते ही सभी लोग उसके ऊपर फायरिंग शुरू करते हैं, लेकिन असल में वो अभी भी इनके आसपास ही छुपा हुआ था, इसीलिए ली अपने लोगों के साथ उसका सामना करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी अचानक से जायंट स्नेक ली के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन कैप्टन किसी तरह से खुद को बचा लेते हैं और अपने एक बड़े से चाकू से उसके पेट को जख्मी कर देते हैं। अब इस वजह से जायंट स्नेक गुस्से में आकर एक और आदमी पर अटैक करके उसे खा जाता है। ये देख बाकी के लोग फिर से जायंट स्नेक को शूट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो भी अपने पूंछ से इन पर अटैक कर देता है। ये सब देखने के बाद चाओ यहाँ से भागना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से जायंट स्नेक उसे मारने के लिए उसका पीछा करने लगता है। अब इसी बीच चाओ एक पेड़ के बीच से होकर निकलता है, जिस पर अटैक करने के चक्कर में जायंट स्नेक उसी जगह पर फंस जाता है। इसके बाद वो खुद को वहाँ से आजाद नहीं कर पाता और ये देख ली वहाँ पर ग्रेनाइट फेंकने की कोशिश करता है, लेकिन इसी वक्त जायंट स्नेक इस पर अटैक कर देता है, जबकि ग्रेनाइट के ब्लास्ट होने से चाओ बुरी तरह से जख्मी हो जाता है। अब उसे देख उसका साथी मदद करने आता है, लेकिन इसी वक्त जायंट स्नेक इसके भी सामने आ जाता है। अब हमें कहानी 25 सालों के बाद की दिखाई जाती है, जहां टोंग और सीओ किसी को खोजने आए हुए थे। तभी अचानक से एक आदमी इनके ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, जिसके बाद टोंग उसे कैप्टन ली की एक लॉकेट दिखाते हैं और फिर हमें पता चलता है कि टोंग असल में ली की बेटी है, जबकि ये आदमी चाओ होता है। अब टोंग चाओ से पूछने लगती है कि आखिर में आप लोगों के साथ में क्या हुआ था। तब चाओ उसे बताता है कि हम एक रेयर प्लांट को खोजने के लिए निकले थे, लेकिन आइलैंड पर आने के बाद हम यहाँ पर खो गए और आखिर में केवल मैं ही बच पाया। इसके बाद चाओ टोंग को ली की फोटो भी देता है। ये सब जानकर टोंग उस मिस्टीरियस आइलैंड के बारे में पता लगाने का डिसाइड करती है, क्योंकि वो अपने फादर की सच्चाई के बारे में जानना चाहती थी। अब टोंग चाओ से पूछती है कि हम उस आइलैंड को कैसे खोज सकते हैं, जिस पर चाओ कहता है कि वहाँ से कोई भी वापस लौटकर नहीं आ सकता। टोंग पूछती है कि आप वहाँ से जिंदा कैसे लौटे। फिर फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि जायंट स्नेक चाओ को भी मारने वाला था, लेकिन उसी वक्त वहाँ पर एक छोटी लड़की आई थी, जिसके बांसुरी बजाते ही जायंट स्नेक वहाँ से चला गया। फिर उसके बाद लड़की चाओ को अपने साथ लेकर गई थी, जहाँ पर उसने खुद देखा था कि जायंट स्नेक इंसान के साथ बड़े आराम से रहता है। उसके बाद उस लड़की के फादर बेजैन ने चाओ को एक नोटबुक और बिल दिया था, जिसकी मदद से वो मिस्टीरियस आइलैंड से बाहर आ पाए। चाओ ये दोनों चीजें टोंग को दे देता है, जिसके बाद वो अपने कुछ लोगों के साथ मिस्टीरियस आइलैंड को खोजने निकल जाती है, क्योंकि वो साबित करना चाहती थी कि स्नेक भी इंसानों के साथ रह सकते हैं। अब ये लोग ऐसे ही आगे बढ़ते जाते हैं, जिसके दौरान जायंट स्नेक बिल्कुल इनके नीचे से होकर गुजरता है। इसके बाद फोटोग्राफर जियांग लियोन और सीओ के फोटो ले रहा होता है, तभी अचानक से कोई चीज इनकी बोट से टकराती है, लेकिन ये लोग इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देते और तभी वो चीज फिर से इनकी बोट से टकराती है। फिर रडार में भी कोई चीज डिटेक्ट होने लगती है और बोट के कैप्टन वापस चलने की बात करते हैं, क्योंकि कोहरे की वजह से आगे का रास्ता नजर नहीं आ रहा था।
लेकिन इसके बाद भी टोंग आगे बढ़ते रहने के लिए कहती है। अब कुछ समय के बाद बोट इनको छोड़कर यहाँ से वापस चली जाती है, जो तीन दिनों के बाद इन्हें लेने वापस आने वाली थी। जिसके बाद ये लोग राफ्ट की मदद से आगे बढ़ते हैं। तभी इसी वक्त यहाँ पर बहुत से स्नेक आने लगते हैं, जिसे देखते ही जीना उनको मारने जाती है, लेकिन सीईओ उसे रोक देता है, क्योंकि वो समझ गया था कि जब तक ये लोग उनको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे तब तक वो भी उनके ऊपर अटैक नहीं करेंगे। इसके बाद सभी स्नेक यहाँ से चले जाते हैं और कुछ देर के बाद ये लोग भी आइलैंड को खोजने में कामयाब हो जाते हैं। रात के समय यहाँ के कुछ लोकल लोगों को देखते हैं जिन्होंने एक आदमी को पकड़ा हुआ था। इसके बाद यहाँ पर लेन नाम की एक लेडी आती है, जिसके साथ में बाटू नाम का एक गार्ड भी था। फिर हमें पता चलता है कि उस आदमी ने बिना इनके परमिशन से वहाँ से भागने की कोशिश की थी, जिसके लिए लैन उसका कान काट देती है और फिर उस आदमी को स्नेक को खिलाने देने का ऑर्डर दे देती है। अब अगले दिन टोंग और उसकी टीम जंगल में आ गए थे, लेकिन यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ रहा था। लेकिन इसी वक्त हम एक मिस्टीरियस आदमी को देखते हैं जो कि इन पर नजर बनाए हुए था। अब काफी देर चलने के बाद इनको एक झोपड़ी नजर आती है और ये सभी लोग तुरंत वहाँ पर आ जाते हैं। तभी लैन इनके सामने आती है और इनसे यहाँ पर आने की वजह पूछती है। इसके बाद हम इसकी सिस्टर सासा को भी देखते हैं। अब टोंग लैन से बताती है कि हम ग्लोबल ज्योग्राफी मैगजीन के लिए काम करते हैं और हमने सुना है कि यहाँ पर कुछ रेयर पैथॉन्स है। ये सुनकर सासा कहती है कि यहाँ पर कोई भी रेयर पैथॉन नहीं है, इसीलिए तुम जितना जल्दी हो सके यहाँ से वापस जा सकते हो। तब सीईओ से बताता है कि हमारी बोट तीन दिन में वापस आएगी, इसीलिए हम इतने समय के लिए यहाँ रुकना चाहते हैं। जिसके बाद लैन इनको यहाँ रहने की परमिशन दे देती है, लेकिन बाटू का एटीट्यूड बहुत अजीब लग रहा था। अब रात में सभी लोग एक साथ बैठे होते हैं, जहाँ पर लैन और सासा इनके लिए खाना लाती है। तभी टोंग लैन को अपने पास वाला बिल्स दिखाती है और उसके बारे में पूछने की कोशिश करती है, लेकिन इसको देखते ही लैन उदास हो जाती है और यहाँ से चली जाती है। अब इस बात से सभी लोग हैरान होते हैं और टोंग सासा से पूछती है क्या यहाँ पर बैजान नाम का कोई आदमी रहता है, लेकिन सासा इस बात का कोई भी जवाब नहीं देती और फिर इनको केयरफुल रहने के लिए बोलकर चली जाती है। अब रात को सभी लोग सो जाते हैं, लेकिन फिर हम लैन को देखते हैं जो कहती है कि तुम सबने मेरे फादर को मारा, इसीलिए मैं तुम्हें भी जिंदा नहीं रहने दूंगी। अब अगले दिन टोंग अपनी टीम के साथ आइलैंड को एक्सप्लोर करने जाती है, क्योंकि वो स्नेक गॉड के बारे में पता लगाना चाहती थी। तो तभी सासा उसके पास आकर कहती है कि तुम्हें इनोसेंट लोगों को मारना बंद कर देना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी लैन बाटू को मार देने का ऑर्डर देती है।
वहीं दूसरी ओर टोंग और उसकी टीम जंगल में होते हैं, जहां पर कुछ लोग इनको ही देख रहे होते हैं। तभी सामने से एक आदमी आता है और टोंग उसे कुछ पूछने की कोशिश करता है, लेकिन इस वक्त बाटू भी यहाँ पर आ जाता है, जिसके बाद वो आदमी यहाँ से चला जाता है। अब इस बात से इनको बहुत अजीब लगने लगता है और टोंग समझ जाती है कि लैन कोई बात छुपा रही है। इसके बाद सभी लोग वापस जाने लगते हैं, लेकिन वो मिस्टीरियस आदमी अभी भी इनका पीछा कर रहा था। अब कुछ दूर जाने के बाद लियोन को कुछ गड़बड़ लगने लगती है। तभी अचानक से कुछ लोग इन पर अटैक करने आ जाते हैं और किसी चीज से लियोन और जीना को बेहोश कर देते हैं। अब ये देख बाकी लोग उनकी मदद करने जाते हैं, लेकिन यहाँ के लोग इनको चारों ओर से घेर लेते हैं क्योंकि वो इनको मार देना चाहते थे। तभी इसी वक्त मिस्टीरियस आदमी यहाँ पर आ जाता है और इनको बचाने के लिए फाइट करने लगता है, लेकिन इसी बीच एक आदमी ने हुआ के गर्दन पर चाकू रख दिया था, जिसे देख मिस्टीरियस आदमी उसके पास आता है और तभी अचानक से जायंट स्नेक भी यहाँ पर आ जाता है, जिसे देखते ही सबकी हालत खराब हो जाती है और एक आदमी कहने लगता है कि उसने लोगों को खाने के लिए इसे आजाद कर दिया। इसके बाद जायंट स्नेक मिस्टीरियस आदमी पर अटैक कर देता है। अब इसे देख बाकी लोग बहुत ज्यादा डर गए थे और जायंट स्नेक इनको पूरी तरह से घेर लेता है, लेकिन इसी वक्त मिस्टीरियस आदमी को गन और ग्रेनाइट मिल जाता है, जिसके बाद वो गन की मदद से जायंट स्नेक का अटेंशन अपनी ओर खींचता है और जायंट स्नेक उसका पीछा करने लगता है। अब इसकी वजह से टोंग और उसके साथियों की जान बचाई जाती है। वहीं दूसरी ओर जायंट स्नेक मिस्टीरियस आदमी का लगातार पीछा कर रहा था, जिसके बाद वो एक ग्रेनाइट ब्लास्ट करके खुद को बचा लेता है। इधर टोंग हैरान हो रही थी कि वो मिस्टीरियस आदमी इनको क्यों बचाना चाह रहा है। इसके बाद ये सभी लोग वापस आ जाते हैं और इनको समझ आ गया था कि लैन जरूर कोई बात छुपा रही है। वहीं दूसरी ओर बाटू उस आदमी को जायंट स्नेक को खिलाने जाता है जो जंगल में टोंग से मिला था। इसके बाद वो उस आदमी को एक जगह पर फेंक देता है जहां पर जायंट स्नेक रहता था। इस दौरान जियांग नहाने के लिए नदी किनारे आया था, लेकिन इसी वक्त लैन भी यहाँ नहाने के लिए आ जाती है, जिसके बाद जियांग चुपके से कैमरे में उसकी फोटो लेने लगता है, लेकिन असल में लैन उसके बारे में जान गई थी और वो उसको अपने साथ नहाने के लिए बुलाती है। अब उसकी ये बात सुनकर जियांग एक्साइटेड हो जाता है और वो तुरंत उसके पास में आ जाता है, लेकिन असल में ये सब लैन की चाल थी और तभी अचानक से एक स्नेक जियांग को काट लेता है। कुछ देर बाद हुआ इसको खोजने आता है, जहां पर जियांग उसे बेहोश हालत में मिलता है। फिर वो तुरंत उसे वापस ले जाता है, जिसके बाद सासा उसकी कंडीशन को चेक करती है और बताती है कि डिसोस्मा वर्सिपिलिस की मदद से इसकी जान बचाई जा सकती है, जो कि स्नेक वेनम का एंटीडोट के जैसा काम करता था। ये सुनकर सीईओ पूछता है कि ये चीज कहाँ मिलेगी, जिसके बाद सासा इसको ब्लैक माउंटेन के बारे में बताता है, जो कि इस आइलैंड के सबसे खतरनाक जगह पर था। ये जानकर ये लोग वहाँ जाने के लिए रेडी हो जाते हैं, लेकिन अब इसके बारे में पता चलते ही लैन सासा पर गुस्सा करती है और आगे से उनकी कोई भी मदद करने से मना करती है। लेकिन इसके बावजूद भी सासा अगले दिन उनके साथ में जाती है, जिसके बारे में पता चलने पर लैन बाटू से सभी को मार देने के लिए कहती है। वहीं दूसरी ओर ब्लैक माउंटेन की गुफा को देखते हैं, जहां से एक दूसरा जायंट स्नेक बाहर आता है। इसके कुछ देर बाद सासा सभी के साथ में यहाँ पर आ जाती है। तभी टोंग उससे पूछने लगती है कि तुम हमारे साथ यहाँ पर क्यों आई हो, जबकि यहाँ पर इतना बड़ा खतरा है। तब सासा उसे बताने लगती है कि मेरे फादर एक दयालु आदमी थे जो एक दिन अपने साथ एक बड़ा सा अंडा लेकर आए, जिसके बाद से मैं और मेरी सिस्टर उसका ख्याल रखने लगे। फिर आखिरकार एक दिन स्नेक अंडे से बाहर आया और तभी से वो हमारे साथ में रहता था। लेकिन कुछ टाइम बाद यहाँ के लोकल लोग मेरे फादर को अपना दुश्मन समझने लगे और उन्होंने उनको मार दिया, जिसकी वजह से लैन बाहर की किसी भी इंसान को पसंद नहीं करती। इसके बाद सासा इनको बता देती है कि मेरी सिस्टर तुम सभी को मार देना चाहती है, लेकिन इस वक्त इनके पास में ज्यादा टाइम नहीं था, इसीलिए सभी लोग रस्सी की मदद से नीचे जाने लगते हैं, जबकि लियोन ऊपर पहरा देने लगता है। लेकिन तभी बाटू इसको बेहोश कर देता है क्योंकि वो रस्सी को काटना चाहता था। वहीं नीचे उनको जरूरत की हर्ब्स मिल जाती है, जिसके बाद वो लोग उसे लेने की कोशिश करने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि बाटू इनके रस्सी को काट रहा होता है, लेकिन इसी वक्त मिस्टीरियस आदमी यहाँ पर आ जाता है, जिसे देख बाटू तुरंत यहाँ से भाग जाता है। इसके बाद सीईओ हर्ब लेने में कामयाब हो जाता है, लेकिन रस्सी टूटने की वजह से वो नीचे गिर जाता है। ये देख बाकी लोग भी तुरंत नीचे आते हैं, लेकिन सीईओ को ज्यादा चोट नहीं आई थी और इसके बाद सभी लोग यहाँ से बाहर जाने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर जिना जियांग के पास होती है, लेकिन तभी लैन उसके गर्दन पर चाकू रख देती है। इधर टोंग और उसके साथियों को गुफा में एक ऐसी जगह दिखाई देती है जहां चाइनीज लैंग्वेज में टोंग का बर्थडे लिखा हुआ और इसके अलावा उसे यहां से अपने फादर की लॉकेट भी मिलती है। ये देख टोंग समझ जाती है कि उसके फादर अभी भी जिंदा है और उसे यकीन हो जाता है कि वो अपने फादर को खोज सकती है। अब कुछ देर बाद इनको बाहर निकलने का रास्ता भी मिल जाता है, लेकिन वहाँ पर स्नेक के बहुत सारे अंडे थे, इसीलिए सासा सभी को केयरफुल होकर चलने के लिए कहती है। लेकिन इसी बीच हुआ का पैर फिसल जाता है और इसकी वजह से एक अंडा टूट जाता है। अब ऐसा होते ही यहाँ का जायंट स्नेक इनका पीछा करने लगता है, जिसके बाद सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए बाहर भाग जाते हैं। लेकिन जायंट स्नेक अब इनके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था और इनको मारने के लिए इनका लगातार पीछा करने लगता है।
लेकिन कुछ देर भागने के बाद ही टोंग के सामने गहरी खाई आ जाती है, जिसके बाद जायंट स्नेक उसे और सासा को घेर लेता है। ये देख सियू जायंट स्नेक का अटेंशन अपनी ओर खींचता है और उसे अपने पीछे ले जाता है, लेकिन वो जायंट स्नेक से ज्यादा देर तक नहीं बच पाता और जायंट स्नेक एक जगह पर उसे घेर लेता है। सियू यहाँ से भागता है, जहाँ पर बाकी लोग भी उसे मिल जाते हैं, लेकिन इसी वक्त जायंट स्नेक भी यहाँ पर आ जाता है और सभी लोग उसके सामने फंस जाते हैं। अब इनको लगता है कि ये सभी लोग मर जाएंगे, लेकिन इसी वक्त मिस्टीरियस आदमी स्नेक के ऊपर आ जाता है और वो स्नेक उसे कुछ भी नहीं करता। लेकिन अब आदमी टोंग को देख इमोशनल हो गया था। ये देख टोंग भी उसके पास में आती है। फिर आदमी उसे अपने पास वाला एक लॉकेट दिखाता है और उसी के जैसे लॉकेट टोंग के पास भी था। अब इस बात से टोंग समझ जाती है कि वो आदमी असल में उसके फादर है। अब दोनों एक दूसरे को देख बहुत ही इमोशनल हो जाते हैं, क्योंकि दोनों ही 25 साल के बाद एक दूसरे से मिले थे। इसके बाद ली टोंग से बताता है कि मैं उस दिन फाइट के बाद जब होश में आया था तब सभी लोग मारे जा चुके थे, लेकिन फिर मुझे वहां पर स्नेक का एक बड़ा अंडा मिला, जिसके बाद मैं उसे लेकर गुफा के अंदर रहने लगा और मैं आज भी उसी स्नेक के साथ रहता हूँ। इसके बाद सभी लोग वापस जाने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर लैन ने जीना को कैद कर लिया था और उसे पीट रही थी। तभी सासा यहाँ पर आ जाती है और उसको समझाने लगती है कि फादर का बदला पूरा हो चुका है, इसीलिए अब इनोसेंट लोगों को मारना बंद कर दो। लेकिन लैन अभी भी उसकी कोई बात नहीं सुनती, क्योंकि वो अपने फादर के मौत के सदमे से अब तक उभर नहीं पाई थी। तभी बाकी के लोग भी चुपके से यहाँ आ जाते हैं, जिसके बाद वो जीना को आजाद करा लेते हैं और जियांग को हर्ब्स भी दे देते हैं। लेकिन इसी वक्त लैन अपनी बांसुरी बजाती है, जिसके तुरंत बाद उसका जायंट स्नेक यहाँ पर आ जाता है। अब इस बात से टोंग समझ जाती है कि लैन ही उसे कंट्रोल कर रही थी। इसके बाद जायंट स्नेक इन पर अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन इसी वक्त ली भी अपने स्नेक को बुला लेता है, जो लैन के स्नेक के साथ फाइट करने लगता है। ये देख टोंग लैन को बिल्स दिखाती है और कहती है कि 25 साल पहले तुम ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन लैन अभी भी किसी की नहीं सुनती और बाटू से उनको मार देने के लिए कहती है। ये देख ली टोंग को यहाँ से जाने के लिए कहता है, जबकि वो खुद बाटू को रोकने लगता है। इधर दोनों स्नेक की फाइट में लैन का स्नेक ताकतवर नजर आ रहा था और वो ली के स्नेक की गर्दन को पकड़ लेता है। वहीं अब ली बाटू को चाकू से जख्मी कर देता है, लेकिन इसके दौरान बाटू भी उसे जख्मी कर देता है। वहीं अब टोंग को अपने फादर की चिंता होने लगती है, इसीलिए वो तुरंत ही वापस जाने लगती है। फिर हम देखते हैं कि ली और बाटू ने एक दूसरे को बुरी तरह जख्मी कर दिया है, जबकि जीना ने भी लैन को जख्मी कर दिया था। तभी टोंग अपने फादर के पास आती है, जिसे देख बाटू उसी पर अटैक करता है, लेकिन ली उसे बचा लेता है और बाटू को मार देता है। इधर जीना ने लैन को जख्मी कर दिया था, लेकिन इसी वक्त जायंट स्नेक भी यहाँ पर आ जाता है। ये देख सासा उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन फिर भी वो जीना को जख्मी कर देता है। वहीं टोंग अपने फादर को जख्मी देख बहुत दुखी हो जाती है, जिसके बाद ली सीओ से टोंग का ख्याल रखने के लिए कहता है और फिर उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद सीओ टोंग को लेकर यहाँ से चला जाता है। अब उधर जीना जायंट स्नेक को ग्रेनाइट से जख्मी कर देती है, जिसकी वजह से वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। ये देखते ही लैन सासा को बचाने के लिए उसके सामने खड़ी हो जाती है, जिसके बाद जायंट स्नेक उसे निगल जाता है। जिसके बाद जीना तुरंत सासा के साथ यहाँ से भागती है। सियू और टोंग भी उनको मिल जाते हैं, लेकिन इसी वक्त जायंट स्नेक इनको सामने से घेर लेता है, जिसकी वजह से चारों लोग उसके सामने फंस जाते हैं। लेकिन इसके बाद वो अचानक से डरकर यहाँ से भाग जाता है, क्योंकि यहाँ की नदी में स्नेक गॉड थे जो इनके सामने आने के बाद फिर वापस पानी में चला जाता है। इसके बाद टोंग अपने फादर को यहाँ दफना देती है और वो स्नेक आइलैंड के बारे में दुनिया को नहीं बताने का डिसाइड करती है, ताकि ये आइलैंड सुरक्षित रहे। लेकिन अब सासा भी इनके साथ में यहाँ से चली जाती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बता देना, और अगर आपने मेरी पिछली वीडियो को मिस कर दिया है तो लेफ्ट वाले वीडियो पे जरूर देख लेना।